जीवन में संघर जितना कठीन होगा सफलता उतनी ही उची और सांदार होगी ये लाइने प्रिया अपनी नोड़ बूक में लिख रही है और ये साबित उन्होंने कर दिया है कि गरीबी कभी सफलता के आगे आड़े नहीं आ सकती हमारे सांद प्रिया है और क्लास 10 में इन्होंने नववा रैंक हासिल किया है और पूरे 36 गड़ का नाम रोसन किया है उससे कहीं जादा काविले तारीफ इनके परिवार की करना चाहेंगे क्योंकि इनके पिता एक रिक्सा चालक है एक छोटे से कमरे में रहकर प्रिया ने इस बड़े मुकाम को हासिल किया है प्रिया हमारे साथ सिधे तोर पर जुड़े प्रिया सबसे पहले तो आपको न्यूज 18 की तरफ से धेर सारी शुक्त काम नहीं था तो सब करते तो मैं बोलोगी इन्सान साथ देता है तो सब हो जाता है आपके वक्त में कौन कौन सांद मेर् kitchen पूर Oreo टीचरस के टीम और मीरी पूरे पैले पूरे हार कई मेरा सप्ष एक अर पर्तोट करते हैं कितने घंटे पढ़ाई करना होता है टॉपर बनने के लिए ज्यादा नहीं चार घंटे भी अगर आप डेली पर डेली तो कर सकते हैं आप कैसे तैयारी करते हैं मैं मेरा चार फास घंटे कर रहता था बहुत ज्यादा मतलब नहीं दिन पर पड़ती थी इसकूल कोचिंग सब रहता था इसलिए बाकि एकदम जी जान भी तो नान करना पड़ता डेली करो तो हो जाता है कैसा रूटीन रहता था आपका सुबह सु से फिर पढ़ाई करती थी और राथ को यहीं दस बचे तक दस साठें दस बचे तक लोग कहते हैं कि सरकारी स्कूल का बच्चा टॉपर ने बन सकता यह तो गलास हो गया तो यह यह प्रिया के जहन में क्या है क्या क्या करना चाहती है प्रिया गरीबी बहुत करीब से देख रहे हैं आप पिता जी सुबह से निकलते हैं क्या रूटीन होता है उनका पापा सुबह जाते हैं साथ बजे मेरे छोटे भाई उसको स्कूल छोड़ते हैं फिर वाटर चलाने चले जाते हैं बच्चों को क्या मैसेज देना चाहती है जो बच्चे कई बार कम अंक आते हैं या फेल हो जाते हैं तो कुछ गलत कदम उठा लेते हैं उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे बच्ची क्लास 10 में नुवा रैंक हासिल क्या है और इनको कोई बच्ची क्लास 10 में नुवा रैंक हासिल क्या है और इनके होसले और इनके जज़बे को सलाम है ये कहती है कि छोटी सी चीज को लेकर हार नहीं मानना चाहिए मेहनत करते रहिए सफलता आपके कदम जरूर चूमेगी बिलासपूर से न्यूज 18 के लिए उमेश मौर बिलासपूर प्रिया साहू के पिता जी इतवारी साहू इस वक्त मेरे साथ मौजूद हूँ और वो उस आटों पर मौजूद है जिससे इनका पूरा परिवार चलता है और इसी के पैसे से प्रिया और अपने पूरे परिवार का पालन पोशन करते हैं उनकी पढ़ाई लिखाई का पुर मेहनत बहुत की है कितना संघर्स करते रहे हैं आप उनकी जरुतों को जैसे बीटिया की कोई जरुवत पूरी जो बोलती थी कुछ कमी है उसको गाइड है कोचिंग है और जैसे साइकल से जाना है साइकल लिए ऐसा टाइप का मतलब जो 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 मांग करती थी उसके लिए कहीं कहीं लाकर हम आटों चलाकर उसका मांग को पूरी करते थे क्या बनाना चाहते हैं विटिया को क्या बनना देखता चाहते हैं वो तो सुरू से ही इंजिनिंग का सपना देखी थी और हम लोग मैं भी पढ़ा था गड़ी थी लेकर जी और आगे मैं नहीं पर पाया तो मेरा सपना को मेरे लड़की पूरा कर रही आज बहुत खुसी हो तो पिता के सपने को सच करना हर बच्चे का एक भरोशा रहता है कि वो अपने पिता के लक्ष को अपने पिता के सपनों को पूरा करे और इसी सपनों को पूरा करने के लिए प्रिया जी जान से महनत कर रही है और झाल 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 झाल